फ्रेंड्स, ये रहा पिछली क्लासेज में दिए गए सेंटेंसेस के आंसर। आप अपने बनाए हुए आंसर से इसको टैली कर लेना, ठीक है फ्रेंड। परिवर्तन से डरना और संघर्षों से कतराना मनुष्य की सबसे बड़ी कायरता है। हमें परिवर्तन को स्वीकार करते हुए संघर्ष करते रहना चाहिए।
Hi friends, welcome to the desk Deva English spoken class. Friends, how are you? Well, <laughs> I am also very well. Friends, today I am going to teach you about what? <laughs> तो आज ज़्यादा देर नहीं करते, हम आज का क्लास शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, पिछली क्लासेस में मैंने आपको पढ़ाया था use of could in past, present and future. तीनों काल में मीन्स तीनों टेंस में कुड का इस्तेमाल हम किस तरह से करते हैं और किस तरह के सेंटेंसेस के लिए करते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वो चीज़ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि कुड का इस्तेमाल हम तीनों टेंस के लिए किस तरह से और किस तरह के सेंटेंसेस के लिए करते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो आज हम सीखेंगे कि जब सेंटेंस के वर्ब के अंत में सकता था, सकते थे, सकती थी रहे, तो उस तरह के सेंटेंसेस को हम किस तरह से बनाते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो आइए चलते हैं। ये रहा, मैंने लिख के रखा हुआ है सब। Can, could plus have means जब भी सेंटेंस के अंत में वर्ब के बाद सकता था, सकते थे, सकती थी रहे, तो उस तरह के सेंटेंसेस को हम can have, could have से बनाते हैं और फिर उसमें we three means verb का तीसरा फॉर्म भी लिखते हैं। ठीक है फ्रेंड, आपको पता है ना वर्ब का तीसरा फॉर्म क्या होता है, we three. जैसे गो, वेंट, गॉन। तो go is the first form, went is the second form and gone is the third form. तो थर्ड फॉर्म इसमें लगेगा। ठीक है फ्रेंड, तो आइए सेंटेंस बनाते हैं। तो इसका मेकिंग फार्मूला जो है, जब भी सेंटेंस के अंत में सकता था, सकते थे, सकती थी रहे, तो उसको हम can, could have से बनाते हैं। हम कैन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और कुड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद have plus we three लिखेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो एक हम सेंटेंस बनाते हैं, वे लोग मैच जीत सकते थे, They can have won the match, या they could have won the match.
ठीक है फ्रेंड, मैं वहां नहीं जा सकता था, मीन्स I could not. इतना ध्यान रखना फ्रेंड कि कभी भी नेगेटिव में अगर किसी भी सेंटेंस में दो दो हेल्पिंग वर्ब आ रहा है और आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसका नेगेटिव कहाँ नोट रखेंगे, हम किस हेल्पिंग वर्ब का नोट रखेंगे, तो उसका जो मेन वर्ब होता है फर्स्ट फर्स्ट हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद ही हम नोट लिखेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो फर्स्ट इसका है could not, I could not have gone there या I can not have gone there. ठीक है फ्रेंड, ये can have और could have plus V three means verb का तीसरा फॉर्म। आपको अगर नहीं पता होगा तो किसी भी बुक्स में लिखे रहते हैं सब वर्ब के फॉर्म्स। वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं और ज़्यादातर हमें तीन फॉर्म याद करना पड़ता है, और जो फोर्थ और फिफ्थ वाला फॉर्म होता है वो याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि उसमें सारे वर्ब में I N G लगा होता है फोर्थ वर्ब में, और फिफ्थ वर्ब में एस या एस लगाते हैं जो टेंस में काम आता है। ठीक है फ्रेंड, तो ये आप सेंटेंसेस अच्छी तरह से देख लो। हम फिर इसका नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, क्वेश्चन वर्ड सारे के सारे हम बना कर एक एक करके सीखते जाते हैं। ठीक है friend, now I am going to rub this. क्या वह जा सकता था? मीन्स अगर वो चाहता तो चला जाता, मीन्स क्या वह जा सकता था, मीन्स क्या मतलब वो उसके पास मौके थे जाने के, मीन्स वो जा सकता था लेकिन नहीं गया, ऐसा है। मीन्स किसी भी तरह से वो जा सकता था लेकिन नहीं गया, वो जा सकता था। तो क्या वह जा सकता था? तो can he have gone या could he have gone. ठीक है, इसका हम नेगेटिव बनाते हैं। अगर हम इसमें नेगेटिव लेते हैं, नेगेटिव क्या वह नहीं जा सकता था, तो हम फर्स्ट में ही शॉर्ट फॉर्म लिखेंगे कांट he have gone. ठीक है फ्रेंड, इसका हम या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि can he not have gone. ठीक है फ्रेंड, सो हम जहां पर जहां पर मैंने कैन लिखा है वहां पर हम कुड भी लिख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो can he not have gone इस तरह से होगा। मीन्स वे लोग मैच जीत सकते थे। तो इसमें इससे क्या बोध होता है आपको कि वे लोग मैच जीत सकते थे लेकिन किसी भी गलती की वजह से, किसी कमी की वजह से नहीं जीत सके, लेकिन जीत सकते थे, संभावना थी जीतने की। इसके लिए हम इस तरह के सेंटेंसेस का इस्तेमाल करते हैं। कोई कोई सेंटेंस पूछता है कि सर इस तरह के सेंटेंसेस का इस्तेमाल हम कब करते हैं? करते हैं हम आमतौर पे यूजुअल लाइफ में हम करते हैं फ्रेंड। जैसे मैंने किसी को बोला यार तुम कल नहीं आया, लेकिन चाहता तो आ सकता था, तुम आ सकता था कि नहीं सकता था? बोला हाँ आ तो सकता था लेकिन, आ सकता था लेकिन, मीन्स इस तरह के सेंटेंसेस का इस्तेमाल होता है। तुम मुझे वो बुक दे सकते थे लेकिन दिए नहीं, वजह चाहे कुछ भी हो लेकिन दिया नहीं। तुम वो मुझे बुक दे सकते थे, you could have given me that book, you could have given me that book. ठीक है फ्रेंड, तुम मेरे साथ आ सकते थे लेकिन आए नहीं। आ सकते थे, तुम्हारे पास मौका था, चांस था आने का, लेकिन आए नहीं। रीज़न चाहे कुछ भी हो लेकिन नहीं आए, तो you could have come to me but नहीं आए। ठीक है फ्रेंड, तो इस तरह से could have और can have का इस्तेमाल हम पास्ट के लिए करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, और आप इन सेंटेंसेस को अच्छी तरह से एक बार देख लो। एक मैं एक क्वेश्चन वर्ड्स आपको लिख के बता देता हूं, इसको मैं मिटा के। वह कैसे जीत सकता था, वह कैसे जीत सकता था, तो how can he have won, how can he have gone, how could he have won, यह भी बोल सकते हैं हम। ठीक है फ्रेंड, तो सिंपल है, मीन्स वह कैसे जीत सकता था, मीन्स बोल रहे हैं कि यार मैं बोल रहा हूं उसको कि तुम जीत सकते थे, तो किसी ने बोला कैसे जीत सकता था, कैसे जीत सकता था यार, उसके पास ऐसे खिलाड़ी नहीं थे, ये वो वो फलाना फलाना, चाहे रीज़न कुछ भी दिया जाए, कैसे जीत सकता था। मैं आपको इसलिए ये बता रहा हूँ ताकि इस्तेमाल हम इन सेंटेंसेस का कैसे करते हैं और कहाँ करते हैं, कब करते हैं, ये आपको पता चल जाए। ठीक है फ्रेंड, तो आज के लिए इतना ही। और मैं फिर से एक बार कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है और रोज़ की क्लास अटेंड कर रहे हैं, उनको दिल से शुक्रिया and very very thanks and thanks a lot. और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फ्रेंड फ्रेंड अगर आप सचमुच english सीखना चाहते हो तो attend my class every day, watch my video every video every day.
and do whatever I say to you. ठीक है फ्रेंड, मैं I promise कि you will learn English. One day you will start to speak English, I am sure. Okay friends, अब तक का हमारा वीडियो देखने के लिए thanks, thanks a lot, धन्यवाद।
फ्रेंड्स, ये रहा आज के लिए आपका होमवर्क। आप इन सेंटेंसेस को अच्छी तरह से समझ कर बनाना। ठीक है फ्रेंड, ओके बाय।